इस देश में कुल 59 प्रतिशत लोग शहरों में रहते हैं तो वही 31 प्रतिशत लोग रूरल एरियाज से बिलॉंग करते हैं। दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बताया कि इस देश के पास ज्यादा बड़ा लैंड एरिया नहीं है लेकिन फिर भी यहाँ पर बारा हजार नदिया बहती हैं जिबकि करीब तीन हजार के करीब जील हैं यहाँ तब भी तो कहा जाता है कि अगर आप हैं शौकीन किसी ऐसे जिहां पर आपको रोड के साथ साथ बोट का भी मसा मिल है तो यह देश आपके लिए पॉफेक्ट है जिहां यहाँ पर बोट से भी लोग सफर करते हैं क्योंकि नदिया एक शहर से दूसरे शहर को जो जोड़ती है पिल दोस्तों लात्विया की राजधानी है रीगा ऐसा लगता है कि लात्विया के हर इंसान को अपनी राजधानी से बहुत प्यार है आपको बता दू कि लात्विया का हर तीसरा बंदा इस शहर में रहता है जिहां रीगा की जनसंख्या तकरीबन साथ लाग के आस पास है कहते हैं कि इस शहर में इसलिए maximum लोग बश जाते हैं क्योंकि यहां पे नौकरी के सबसे ज्यादा आसार हैं दोस्तों ये बाद सच है कि Second World War के दौरान लात्विया देश को बहुत मुसीबत जीलने पड़े थी आपको जानकर हैरानी होगी कि इस देश के कुल पॉपिलेशन का 14% खत्म हो गया था Second World War में तक्रीबन दो लाख लोगों को बंदी बना लिया गया था उस दोरान इस देश की हलत ऐसे खराब हुई कि आज भी ये ठीक से उस काले समय से उभर नहीं पाया है दोस्तों लात्विया देश के बारे में कहा जाता है कि ये छोटा जरूर है लेकिन एफेक्टिब बहुत है इसका मतलब ये है कि इस देश के पास ताकत है कि अपनी आवाज ये उपर तक पहुँचा सके यहाँ UNO में कई बार इस देश ने अपनी बार पूरी ताकत से रखे है यह तो खासियत है इस चोट से देश की वैसे यहाँ के लोगों को भी मुफाट कहा जाता है कहने का मतलब यह है कि ये जो चाहते हैं बोलना वो आपके सामने बोल के ही दम लेते है दोस्तों लात्विया में आपको टॉप क्लास इंटरनेट की सुगधा मिलती है यहाँ पर उस्तन 99.38 Mbps की स्पीड आपको मिलती है जो कि यूरॉप के कई बड़े देशों के मखाबले भी कहीं ज्यादा है यूके की स्पीड आपको बता दें 64 Mbps अब तो और वर्ल लीडर अमेरिका भी इंटरनेट स्पीड के मामले में लात्विया से कहीं पीछे है विल फ्रेंड्स के आपको पता है कि दुनिया को जीन्स पहनना किस ने सिखाया यह सफकोस लात्विया ने सिखाया है आपको बता दूँ कि जीन्स के इंविंटर टेलर जाकब डव्यू डेविस का जन्म इसे देश में हुए था वो अलग बात है कि वो जबानी में अमेरिका में जाकर बस गये थे लेकिन दोस्तों उससे पहले वो लात्विया में ही रहा करते थे तो इस लिहाज से देखा जाये तो जीन्स पैंट के इंविंटर लात्विया देश सही है विल दोस्तों आपको बता दूँ कि इस देश में बहुत ही खुबसूरत बीचेज आपको देखने के लिए मिल जाते हैं यहां कि सैंडी बीचेज की बात ही अलग है बई अब इसी बात से समझ सकते हैं कि यहां पर कितनी ग्रीन री होगी यहां की खुबसूरती कितनी ज्यादा होगी अब जहां पर जंगल होगे जहां पर हर्याली होगी वहीं तो सबसे ज्यादा आपको वाइल्ड आनिमल्स भी देखने को मिलेंगे पर एके जंगली जानवर देखने को जो मिल जाते हैं बस आपको इनके हमले से बचके रहना है नहीं तो नुकसान हो सकता है आपका फिल दोस्तों आपको बता दूँ कि इस देश की राइवलरी हमेशा से ही इस्टोनिया देश के साथ रही है यहां के लोगों का मानना है कि वो दूसरा सबसे पुराना देश का जंडा लात्विया देश के नाम ही है इस देश ने अपना फ्लैग आजकल में नईबल की 1280 में ही लॉंच कर दिया था कहा जाता है कि यहां के लोग अन्य देशों की ही तरह अपने देश के फ्लैग को कभी नीचे नहीं गिरने देते यहां तो आपको यह भी बता दूँ कि इस देश के लोगों के बीच में शराब पीने की बहुत ही घलत आदत है यहां पर शराब सुबह शाम हर वक्त पीचाती है इनफाक्ट आप कह सकते हैं कि हर मील के बाद ही यहां के लोग एक पेक तो कम से कम लगा ही ले लेते हैं हलनके इसक पीचे यह कारण तो बिलकुल भी नहीं है कि यहां पर ठंड परते बलकि आप कह सकते हैं कि यहां के लोगों की आदत ही हो गई यह शराब पीने की एक और बात आपको बता दूँ जो काफी स्पेशल है लात्विया के बारे में वो यह है कि इस देश के लोग आपको मॉनिं में लात्विया से ही निकल के आती हैं आपको बता दूँ कि आज के दिन फैशन इंडूस्ट्री को यहां की सूपर मॉडल्स लीड कर रही हैं पर कापिटा के हिसाब से देखा जाये तो दुनिया में सबसे ज्यादा मॉडल्स का रकॉर्ड इसी देश के पास है यहां कि जना से जनोवा का नाम जरूर सुना होगा 6 फुट 11 इंच की इस महिला खिलाडी ने दुनिया का हर बड़ा खिताब अपने नाम किया है अब इसी बैद से इनकी महानता के बारे में अंदाजा लगा सकते हैं कि यह पहली नॉन अमेरिकन इन्बीया हॉल ओफ फेम में शामिल लिखना free of cost है अगर कोई स्कूल नहीं जाता है तो यहाँ पर बच्चे के parents को explanation देना होता है कि आखर किस वज़ा से बच्चा स्कूल नहीं आ रहा है इसे कहते हैं education के लिए देश का समर्पन दोस्तों आपको बता दूं कि लात्विया में बेरोजगारी की समस्या सबसे बहुत बड़ा कारण है कि यहाँ का growth rate ठीक नहीं हो पा रहा है दोस्तों कि आपने angel falls जील के वेरे में सुनाया गया यह सबसे खतरनाक waterfall जो विनिजवेला देश में है इस waterfall की उचाई को देख कर ही आधे लोगों की जान निकल जाए लेकिन दोस्तों आपको बता दूं कि ल अलिक्जांडरस लाइ में पहले ऐसे इंसान थे जो कि इस waterfall के उपर पहुंचने में सफल हुए थे आप समझेए कि यह कितना हिम्मत वाला काम था तबी तो कहा जाता है कि लात्विया देश के लोग बहुत हिम्मत वाले होते हैं दोस्तों कि आपको पता है कि लात्विया द इस देश का सबसे पसंदीदा ड्रिंक है इसे 24 अलग-अलग किस्म के पेड़ पौधों, buds, juices, roots, oils और berries से तयार किया जाता है कि इसे पीने के बाद को इनसान जल्दी बिमार नहीं पड़ सकता कहने का मतलब यह है कि अगर ठंड ज्यादा हो तो भी लोग इसे पीते हैं यहा पास्त के लिए बहुत अच्छा है तो आपको बता दूं कि लात्विया के लोगों को खाने पीने का बड़ा शौक होता है अब जिनरल ही देखेंगे कि यहां पर वीकेंड पे लोग अपने घर पे खाना बनाते हैं वैसे आपको बता दूं कि यहां पर सौरल सूप को काफी पसंद किया जाता है जहां बच्चे हो या जवान या बुजर्ग यह यहां पर सब की पहली पसंद है वही आपको जब यह इस देश में जाने का मौका मिले तो एक बार इस सूप को ट्राई जरूर कीजिएगा लत्विया के बारे में एक बात और बहुत रोमांचिक है जान और नहीं सोचते हैं सही बात है जब वाइफ ऐसे मिल जाया जो सब कुछ हैंडल कर ले तो भई टेंचन ही क्या है है यह यह नहीं दोस्तों विल दोस्तों आपको बता दूं कि अगर आपने अब तक जेल की हवा नहीं खाई है और चाहते हैं कि बिना कश्ट सहे जेल का experience मिल सकते हैं इन फैक्ट आपको यहां पर कैदियों वाली ड्रेस भी दी जाते हैं अंत में दोस्तों आपको बता दूं कि लात्विया के लोगों के बीच में बहुत पॉपिलर है जियां सर्फ पीने के लिए ही नहीं बलकि दोस्तों बियर स्पा वाम बीर बैथ यह सब कुछ य अगर आप यह विडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अगर फेस्बुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को फॉलो जरूर कीजिएगा फिलाल मिलता हूं आपसे अगली विडियो में तब तक के लिए बाबाए और टेक केर